राधे राधे, जय श्री कृष्ण। आज ऐसी मिठाई लेके आई हूँ, ना तो इसमें खोए की ज़रूरत पड़ेगी, ना गैस जलाने की, और तो और ना घी की। और मुँह में घुल जाने वाली एकदम माउथ वेटरिंग, और तो और पड़ोसी भी इसकी खुशबू सूंघ के दौड़े दौड़े चले आएँगे, भाई क्या बनाया। तो वीडियो शुरू करती हैं। ये मेरे पास मिक्सी का छोटा जार है। ये कटोरी में मैंने शक्कर ली है। शक्कर को आप सोच रहे हो इतनी पूरी डालूँगी? नहीं, मैं ना इनको है ना चार बड़े चम्मच के करीब इसमें डालूँगी। ये जो मेरी चम्मच है ना बड़ी है और खाने वाली जो चम्मच होती है बस उसी के हिसाब से ही मैंने लिया है। तो ये मैंने चार चम्मच ले लिए। अब इसमें मैंने आठ दस काजू डाल दिए। काजू की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, जितना आप चाहें उतना डाल सकते हैं। मैं तो सिर्फ आठ से दस काजू इसमें लिए हैं। तो इन काजुओं को ना हम इसी शक्कर के साथ पीस लेंगे और एकदम इसका फाइन पाउडर बनाना है। ऐसा बनाऊँगी कि मुझे इसको छानने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसमें एक भी क्रिस्टल रहना नहीं चाहिए। तो ये मैंने शक्कर को अच्छा सा पीस लिया है। इसकी क्वांटिटी आप देख रहे हो, शक्कर की ज़्यादा हो गई। अगर ज़्यादा लगे तो आप इसको रख भी सकते हैं। तो ये है ना लिया है मैंने दो चम्मच बड़े वाले मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर कैसे भी कंपनी का हो तो आप वो ले सकते हैं, लेकिन डेयरी वाइटनर का बिल्कुल नहीं लें। अब इसमें ना चार चम्मच भर के डालूँगी कोकोनट पाउडर यानी नारियल का बुरादा। तो बस इसी के साथ हमें ना मिल्क पाउडर के साथ इसको पीस लेंगे नारियल के बुरादे को। अब इसमें ना छः सात पीस मैंने इसके डाले हैं काजू के। इसमें मैं काजू फिर से पीस के डालूँगी। इसमें काजू का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। मैंने इसमें इलायची नहीं डाली क्योंकि है ना मेरे घर में कुछ सदस्यों को इलायची का फ्लेवर बिल्कुल पसंद नहीं आता है गाइस, इसलिए मैंने दोस्तों नहीं डाला इसमें। अब ये मेरे पास है ना फ्रेश मलाई है। मलाई आज रात की दूध की ही उतारी थी, बस वही है। इसमें ना आप है ना दो तीन दिन पुरानी वाली मलाई बिल्कुल नहीं डालें क्योंकि ये स्वाद ख़राब हो जाता है। जो हमने शक्कर को पीस के रखा था ना वो उसी का पाउडर है, इस मलाई के अंदर हम इसमें डाल देंगे। अब इसको तब तक फेंटना है जब तक एकदम जो चिकना नहीं हो जाए। जिसके केक के ऊपर हम क्रीम का टेक्सचर बनाते हैं ना, बस वैसे ही इसको हमें बना लेना है। और एकदम ये स्मूथ हो गया है। बस अब इसको है ना हम क्या करने वाले हैं मैं भी आपको बताती हूँ। जो हमने नारियल का और मिल्क पाउडर का बुरादा बनाया था ना, एकदम पीसा था उसका पाउडर, इसीलिए पीसते हैं ताकि ये ना इसमें जो नारियल का होता है ना बुरादा, तो थोड़ा कड़क कड़क सा होता है ना, वो इसमें ना मिल जाएगा, तो बिल्कुल भी नहीं समझ में आएगा कि काय की बनी है। ये जैसे मिल्क पाउडर होता है ना, बस वैसे ही इसमें मिल जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे ये तो सफ़ेद था, इसका कलर कैसे चेंज हो गया। तो गाइस जब मैं एडिटिंग कर रही थी ना तो उसकी क्लिप मुझसे ना डिलीट हो गई थी, मैंने नहीं उठा पाई थी। तो ये मेरे पास है ना मारी गोल्ड के बिस्किट हैं। तो इसमें क्या है, मुझे फ्लेवर इसका बहुत अच्छा लगता है, तो इसीलिए इसमें मैंने ना चार पांच बिस्किट के पाउडर को बना के इसमें डाला है तो इसका टेक्सचर भी बहुत शानदार हो गया है। आप इसकी जगह, आप बिस्किट की जगह आप आटा भी भून के डाल सकते हो, गेहूँ का आटा। ये मेरे पास मिठाई का डिब्बा, अक्सर मेरे घर मिठाइयाँ आती हैं ना तो मैं उन डिब्बों को बिल्कुल नहीं फेंकती हूँ, क्योंकि बर्तन भी आपके गंदे नहीं होंगे। बस इस डिब्बे में डालो और जमाओ, ये डिब्बे को आप फेंक भी सकते हैं। चाहो तो आप रख सकते हैं तो दोबारा भी यूज़ में आ जाता है जी। तो ये सारा मिक्सचर मैं इस डिब्बे में डाल के अच्छे से फैला दूँगी और इसको एक साथ कर दूँगी, एकदम फ्लैट कर दूँगी। ठीक है ना? कितना मस्त आइडिया है ना आपका। <laughs> तो मेरे पास तो यही है तो मैं तो इसी में बना लेती हूँ। सच बताऊँ तो मैं कभी भी मेरे घर मिठाइयाँ आती हैं तो मैं उसको बिल्कुल भी नहीं फेंकती हूँ, ऐसे यूज़ में ले लेती हूँ। तो ये बातों बातों में इसको मैंने अच्छे से चिकना कर दिया। अब इसके ऊपर इसको हलवाई स्टाइल बनाना है तो इसके ऊपर से मैंने चांदी का वर्क लगा दिया है। आपके पास हो तो लगा लो, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। थोड़े से ड्राई फ्रूट इसके ऊपर डाल सकती है, लेकिन आज मैं इसके ऊपर ड्राई फ्रूट बिल्कुल नहीं डालूँगी क्योंकि मैं इसमें पहले ही काजू डाल चुकी हूँ। अब इसको ना मैं रखूँगी थोड़ी देर के लिए फ्रिज के अंदर, सिर्फ आध घंटे के लिए, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा अच्छा सा सेट हो जाए, क्योंकि मलाई में इतना घी होता है ना तो इसके अंदर ये नमी रहती है ना, तो ये बिल्कुल भी सेट नहीं हो पाता, इसमें ना बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। तो फाइनली पाँच मिनट हो गए हैं, आध घंटा करीब ये बिल्कुल नहीं रखा था, सिर्फ मैंने इसको ना पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रख दिया है और ये अच्छे से सेट हो गई हैं। अब इसको मैं डिब्बे को पूरी तरह खोल देती हूँ, आप देख पा रहे हो। हम्म, बहुत ही शानदार लग रही है। पीस आप जैसे चाहे वैसे आप काट सकते हैं। आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना। मेरे चैनल पर नए हैं जिनने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन घंटे को प्रेस करो तो ऐसी ही वीडियो लेके आऊँगी। और आप जो रक्षाबंधन आ रहा है ना तो आप ऐसी ही मिठाई ज़रूर बनाना और इस मिठाई में कुछ भी खर्च नहीं होता, पाँच मिनट के अंदर में ये मिठाई बन के तैयार होती है। मैं झूठ नहीं बोलूँगी, दो मिनट तो खैर नहीं लगते हैं, पाँच से दस मिनट ज़रूर लग जाती है और मिठाई आपकी बहुत शानदार बन के तैयार हो जाती है। और पसीने में कौन खड़ा हो गर्मी में, तो बिना गैस जलाए, बिना खोए के, बिना घी के, बिना मेहनत के बहुत शानदार से ये आपके साथ ये मिठाई मैंने शेयर की है, आपको दिखा रही हूँ। ये दानेदार मिठाई है, मिठाई आपको पसंद है तो प्लीज़ इसको लाइक करना। राधे राधे, जय श्री कृष्णा, टेक केयर।